बिहार में धमाकों का सिलसिला जारी है भागलपूर के बाद अब बुद्वार को गुपाल गज में भी एक तेज धमाका हुआ फुलवरिया थाना छेत्र के बतुआ बजार में हुए इस धमाके में मौके पहरी एक 45 साल की यक्ति की मौत हो गई जबकि उसका पुत्र गंभी रूप से घायल हो गया जिसे सदर अस्पताल में भरती कराये गया है वहां से डक्टरों ने उसे गोरकपूर रैफर कर दिया है जानकारी के अनुसार जहां ये घटना हुई वहां फटाका बनाने की फैक्टरी है और वहां अवैद ढंग से फटाके बनाए जा रहे थी जिस घर में ये ब्लास्ट हुआ है उसकी दिवार, छत और कमरा पुरी तरह सतीग्रस्थ हो गया घटना के सुचना मिलने के बाद गोपालगस डीम, नवल किशोर चौधरी और स्पी अनन्द कुमार घटना स्थल पर पहुँचे पुलिस ने घटना की जाज शुरू कर दी है स्पी अनन्द कुमार सिंग ने कहा कि सतीग्रस्थ मकान को सील कर दिया गया है जाज के लिए FSL और BDS की टीम को बुलाया गया है पता दे के कुछ दिन पहले ही भागलपूर में भी एक जबर्दस धमाका हुआ था जिसमें 16 लोगों की मौत हो गई थी और 10 से जादा लोग हायल हो गई थी थुआ बजार में एक मकान है हलीम मिया का और उनके मकान में एक बिस्फोट हुआ है और जिसमें की उनकी मिर्ती हुई है और उनके पुत्र हैं वो जक्मी हुए है जिनको इलाज के लिए एस्पिताल भेजा गया है और मौके पर यहां पर हमारे स्थानी परदा दिकारी मौजूद है और हम लोग भी यहाँ पर हैं और साथी-साथ घटना का कारण क्या है और किस प्रकार से यह विस्टोस्पो विस्पोट हुआ है उसके लिए निस्कर्ष पर पहुचने के लिए हम लोगों ने जो FASL की टीम वालिस्टिक टीम है उनको बुलाया है और जो BDS के टीम है उनको ही बुलाया है और वो लोग टीम आके इस घटनास्थल का मुवाइना करेंगे अभी हम लोगों ने इस घटनास्थल को सील कर दिया है ताकि जो भी प्रदर्श हो वो नश्ट ना हो और उनको हम लोग संकलित करके रैफेसल में प्रदर्श है जाए जाद चल लए है हम लोगों ने उस अगल बगल के घर को भी धर के लोगे उनको भी रिखेस्ट की है और जो हमारी इस अभी एक आदमी कड़ेत हो गया है और दूसरा आदमी उन्जोड है जो हमारे सदर अस्पताले में था उनको रेफरल के आवश्क्त परी है हम लोगों ने रेफर किया है और एक बेखती इंजोर्ड है और खुटनास्तल फिलहाल क्या करवाई की जा रही है और अभी एफसल के टीम और स्निपर डॉक की टीम एसमें साब का रिक्वेस्ट किया गया है और हम लोगी जो है बॉन स्पाड टीम होती है उसको भी ह हम लोग एफियार करते बुला रहे हैं और उनके ज्यास प्रताल की बादी में लोगी जोटा है